थाना सिकंदरा पुलिस ने दो सट्टेबाजों को गिरफ्तार कर हजारों की नकदी और मोबाइल फोन बरामद किए हैं। पुलिस फरार चल रहे सटोरियों की गिरफ्तारी के प्रयास कर रही है।
थाना सिकंदरा क्षेत्र में आईपीएल क्रिकेट मैच पर सट्टेबाजी की जा रही थी। सूचना मिलने पर पुलिस ने शेखर रेजिडेंसी में दो सट्टेबाजों को गिरफ्तार कर लिया। पकड़े गए सटोरियों से बत्तीस हजार तीन सौ अस्सी रूपए, मोबाइल, फर्जी आधार कार्ड और सट्टे की पर्ची बरामद हुई। डीसीपी लाइन सूरज राय का कहना है कि क्रिकेट लाइन ग्रुप ऐप बनाकर आईपीएल मैच पर सट्टा लगवाया जा रहा था।
एसओजी टीम आगरा और सिकंदरा पुलिस ने दो अभियुक्तों को पकड़ा है थाना सिकंदरा क्षेत्र से, जो सट्टे का काम करते थे। इनका नाम राजीव चोपड़ा और संदीप गुलाटी है। इसमें अन्य तीन लोगों के विरुद्ध मुकदमा पंजीकृत किया गया, उनको वांछित किया गया है। इसमें राजीव चोपड़ा और संजय कालिया, ये दोनों अभियुक्तों का नाम बहुत पहले से आ रहा है और इनके खिलाफ पहले से भी मुकदमे पंजीकृत हैं। तो इनके ऊपर दबिश की गई तो इनके पास लगभग बत्तीस हज़ार रुपये कैश और बहुत सारा चिट मटेरियल जिसमें सट्टे की डिटेल्स लिखी हुई थी, मोबाइल फ़ोन्स और अन्य सामग्री बरामद हुई है।
पुलिस ने शेखर रेजिडेंसी में रहने वाले राजीव चोपड़ा और शिवाजी नगर के रहने वाले संदीप गुलाटी को गिरफ्तार कर जेल भेजा है। पकड़े गए सटोरियों से पूछताछ करने के बाद तीन बुकी के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया है। वांछित चल रहे सटोरिया की गिरफ्तारी के प्रयास पुलिस कर रही है।
इनके साथ जानकारी की गई तो बहुत सारे ऐसे बुकीज़ हैं जो इनके साथ लग के काम करते हैं। विवेचना में उनको भी वांछित किया गया है, लगभग तीन लोग हैं उनको वांछित किया गया है और लगातार इसमें विवेचनात्मक कार्रवाई में और नामों की तलाश की जा रही है और इसमें जल्दी और भी गिरफ्तारियाँ होंगी।
पकड़े गए सट्टेबाज राजीव चोपड़ा और संदीप गुलाटी आईपीएल मैच में रुपए लगवाकर लोगों से सट्टा खिलवाते चले आ रहे थे। पहचान छिपाने के लिए सट्टेबाजों ने फर्जी आधार कार्ड बनवा रखे थे। दो सट्टारियां पकड़े जाने के बाद इस कार्य में शामिल लोगों में खलबली मच गई है। सट्टा खिलाने और खिलने वाले अब पुलिस के निशाने पर हैं। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।